आपका स्वागत है हमारे channel terrace garden with adenium में। आज हम देखेंगे कि एडेनियम प्लांट्स को हम रिपोर्ट कैसे करेंगे और रिपोर्ट करने के बाद हमें क्या केयर करना चाहिए, वो प्लांट को कब तक सनलाइट में हमें रखना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करें। उसके पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और यदि आप को हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो जैसे कि मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था कि सॉइल मिक्स कैसे तैयार करनी है, तो मैंने भी अपनी प्लांट के लिए सॉइल मिक्स तैयार करके रखी थी। तो सॉइल मिक्स हमें तैयार करके बोरियों में भर के तीन चार दिन के लिए रखनी थी। तो अब हम उसी सॉइल मिक्स से अपने प्लांट रिपोर्ट करना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए वही सॉइल है जो मैंने सॉइल बना के रखी हुई है और इन्हीं से हम आप प्लांट्स रिपोर्ट स्टार्ट करेंगे। ये वीडियो डालने में मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, किसी कारण से मैं कुछ दिनों से वीडियो नहीं डाल पा रहा था। तो जैसे कि ये सॉइल मिक्स हमने कैसे बनाई थी, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि समर के लिए हमें किस तरह से सॉइल मिक्स की ज़रूरत है ताकि हमारे प्लांट बहुत अच्छे ग्रोथ करें और उसमें अच्छी फ्लावरिंग हो। तो देखिए कुछ प्लांट्स मैंने निकाल के रखे हुए हैं जिन्हें मैं आज रिपोर्ट करूंगा। और रिपोर्ट करने के बाद हमें कितने दिन प्लांट को शेड में रखना चाहिए और प्लांट में कब कब वाटरिंग करना चाहिए और प्लांट को हमें सनलाइट में कब शिफ्ट करना चाहिए। तो ये देखिए प्लांट है। सबसे पहले हमें पॉट ले लेना है। पॉट में ज़रूर देख लेना है कि प्लॉट जो पॉट लिया है उसमें नीचे होल होना बहुत ज़रूरी है। उस होल पे हम कोई भी गमले का टुकड़ा, थर्माकोल कुछ भी रख सकते हैं ताकि पानी आसानी से निकल सके और जो होल है वो बंद ना हो। <clears throat> एडेनियम के पॉट को हमें कोशिश करना चाहिए कि बहुत ज़्यादा हाइट का पॉट नहीं लेना चाहिए।
जैसे आप देख रहे हैं, पॉट को मैंने करीब करीब 70-80 परसेंट फिल कर लिया है। एडेनियम के जो प्लांट होते हैं, उन्हें हमें सॉइल में बहुत ज़्यादा नीचे नहीं दबाना चाहिए। तो इस तरह से सॉइल भर के प्लांट को रखकर चारों तरफ़ से हमें सॉइल को अच्छे से दबा लेना चाहिए और पॉट को दो तीन बार अच्छे से थोड़ा सा ऊपर नीचे करके पटक देना चाहिए, ताकि जो सॉइल रहती है वो अच्छे से बैठ जाए और किसी भी तरह का एयर गैप ना रहे। तो इस तरह से हमने देखिए पॉट लगा के एक प्लांट तैयार कर लिया है। इसी तरह एक आध प्लांट और मैं आपको कई लोगों का क्वेश्चन रहता है कि क्या हमें रिपोर्टिंग के साथ ही कटिंग कर देना चाहिए? तो मैं तो अपने प्लांट में रिपोर्टिंग के साथ कटिंग नहीं करता हूँ। या तो हमें कटिंग पहले कर देना चाहिए, क्योंकि यदि हम रिपोर्टिंग के साथ कटिंग करते हैं तो इस समय हमारे प्लांट में ग्रोथ तो रहती नहीं है, क्योंकि हम अपने प्लांट को निकाल के रख देते हैं। क्योंकि अब जैसे ही हमारे प्लांट में हम रिपोर्ट करने के कुछ दिनों के बाद जब प्लांट में ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, हफ़्ते दस दिन के बाद, मैं या तो जब उसमें प्लांट्स में कटिंग स्टार्ट करता हूँ, जैसे ही आसपास की रूट भी देख रहे हैं, यह भी मैं कुछ दिनों के बाद ही काटूँगा, क्योंकि यह प्लांट को रखे मेरे, मैंने एक दो दिन पहले ही इन्हें निकाला है। यदि हम प्लांट को ड्राई करने के लिए हफ़्ते दस दिन के लिए रखते हैं यदि तो हमें ये रूट आसपास से कट कर देना चाहिए। और यह प्लांट मैंने कल ही निकाले हैं तो इनकी रूट भी मैं हफ़्ते दस दिन के बाद जब प्लांट सेट हो जाएगा, उसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। जब मैं ऊपर की एक्स्ट्रा रूट्स हैं, ये इन्हें तभी कट करूँगा। और यदि इस समय हम अपने प्लांट में कटिंग कर देते हैं तो उसमें ग्रोथ लेने में प्लांट बहुत टाइम लग जाता है। जैसे ही हमारा प्लांट सेट हो जाएगा, उसमें नई रूट्स आने लग जाएगी। या तो हमें जब कटिंग करना चाहिए, या इसे हमें फरवरी फ़र्स्ट वीक में ही ही कटिंग कर देना चाहिए। इस तरह से देखिए मैंने अपने कुछ पॉइंट, कुछ प्लांट्स रिपोर्ट कर दिए हैं और रिपोर्ट करने के बाद दो तीन दिन हमें इसे शेड में ही रखना है और वाटरिंग भी हमें इसमें दो दिन के बाद ही करेंगे। आज हमने प्लांट को रिपोर्ट करा है तो आज का दिन, कल का दिन छोड़ के हम इसमें परसों वाटरिंग करेंगे। तो इसमें वाटरिंग करने के लिए और वाटरिंग करने के बाद भी एक दो दिन हम इसे शेड में ही रखेंगे। उसके बाद हम इसे तीन चार दिन हो जाएंगे जैसे, उसके बाद हम इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने अपने प्लांट्स रिपोर्ट किए हैं। अभी इन्हें मैंने शेड में ही रखा है। तीन चार दिन होने के बाद मैं इन्हें फुल सनलाइट में रख दूंगा। देखिए प्लांट को लगे मेरे दो तीन दिन हो गए हैं और अब मैं इसमें वाटरिंग कर रहा हूँ, क्योंकि यदि हम रिपोर्ट करते से ही उसमें वाटरिंग कर देते हैं तो कई बार हमारे प्लांट की कोई रूट डैमेज होती है तो उसमें फंगस लग सकती है। तो ये देखिए प्लांट्स को तीन चार दिन हो गए हैं और अब अपने मैंने अपने प्लांट को धीरे धीरे फुल सनलाइट में शिफ्ट करना स्टार्ट कर दिया है। देखिए कुछ प्लांट्स मैंने सनलाइट में रख भी दिए हैं और अब इनमें जैसे मेरे प्लांट को रखे, रिपोर्ट करे चार पाँच दिन हो गए हैं और अब इसमें हल्की हल्की ग्रोथ भी स्टार्ट होने लगी है। तो इस तरह से आप भी अपने प्लांट्स रिपोर्ट करिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और यदि हमारे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.